Hi friends, this is Bibhu Dutta from sahootechnoguide. आज के ये वीडियो में मैं आपके लिए लेके आया हूँ bluetooth air mouse remote का अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू। अगर आप ये वीडियो हमारे चैनल में पहली बार देख रहे हैं तो नीचे आपको एक सब्सक्राइब बटन मिलेगा, वहां पे क्लिक करके आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और बाजू में आपको एक बेल आइकन मिलेगा, वहां पे क्लिक करते हैं तो हमारे चैनल का लेटेस्ट अपडेट आपको मिल जाएगा। So friend, let get started. तो ये bluetooth air mouse remote में आपको ब्लूटूथ 5 मिल जाता है और ये वेरियस टाइप का ऑपरेटिंग सिस्टम को सपोर्ट करता है, जैसे कि एंड्रॉयड ऑपरेटिंग सिस्टम हुआ, माइक्रोसॉफ्ट का विंडो हुआ, लाइनक्स ओएस या मैक ओएस, ये सभी में सपोर्ट करता है। इसको आप आपका मोबाइल फ़ोन में कनेक्ट कर सकते हैं, android TV Box में कनेक्ट कर सकते हैं या android TV वगैरह में भी कनेक्ट कर सकते हैं। जैसे कि नॉर्मली हम airmouse यूज़ करते हैं वो यूएसबी रिसीवर के साथ, तो यूएसबी रिसीवर को हम यूएसबी पोर्ट में लगाते हैं, उसके बाद airmouse काम करता है, तो वो आपका जो यूएसबी पोर्ट है उसको ब्लॉक कर देता है। बट इसको आप डायरेक्ट ब्लूटूथ में कनेक्ट कर सकते हैं और ये काम करता है। तो ये जो प्रोडक्ट का लिंक है मैं डिस्क्रिप्शन में दिया हूँ, वहां से जाके आप चेक कर सकते हैं। तो चलिए करते हैं उसका अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू। तो ये हमारा बॉक्स पैक है, इसको हम ओपन कर देते हैं। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं ये ब्लूटूथ 5 एयर रिमोट माउस है और ये airmouse देखने के लिए कुछ ऐसा है। और इसको आप आपका स्मार्ट टीवी में लगा सकते हैं, पीसी में लगा सकते हैं, android TV Box में लगा सकते हैं, एज ए माउस टाइप का यूज़ कर सकते हैं, टैबलेट में लगा सकते हैं और गेम पैड टाइप का भी यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पे उसका कुछ स्पेसिफिकेशन लिखा गया है, जैसे कि ये ब्लूटूथ 5 आपको यहाँ पे मिल जाता है, आप इसमें IR Learning कर सकते हैं, जैसे कि पावर बटन को IR Learning आप कर सकते हैं। और यहाँ पे 6 एक्सिस जायरो सेंसर आपको मिलता है, एंटी शेक एल्गोरिथम मिलता है, mouse cursor stable and smooth मिल जाता है, transmission distance above 10 metres means 10 metre के अंदर आप इसको यूज़ कर सकते हैं। और ये compatible with Android, Windows, Linux and Mac OS. तो ये ऑपरेटिंग सिस्टम में ये कंपेटेबल है। तो यहाँ पे हम इसको ओपन कर देते हैं। तो यहाँ पे आपको दो ही कंटेंट मिलता है, एक मिलता है आपको यहाँ पे यूज़र मैनुअल, तो यहाँ पे आपको डिटेल्स इंस्ट्रक्शन दिया गया है जो कि मैं प्रैक्टिकली आपको दिखाने वाला हूँ। और ये हमारा airmouse, जैसे कि आप देख सकते हैं काफ़ी स्लिम है, काफ़ी सिमिलर है अमेजन फायर टीवी स्टिक का रिमोट जैसा। और ये साइड में दो थ्री ए का बैटरी लगता है जो कि कंपनी प्रोवाइड नहीं करता, आपको एक्सटर्नल लेना पड़ेगा। तो यहाँ पे पावर बटन दिया गया है और ये पावर बटन को आप IR Learning भी कर सकते हैं, जैसे कि आपका टीवी या android TV Box का पावर बटन के साथ आप इसको IR Learning कर सकते हैं। और यहाँ पे म्यूट बटन है, ये डिलीट बटन है और ये माउस का जो कर्सर का रिलीज बटन है, मीन्स यहाँ पे प्रेस करते हैं तो माउस का कर्सर बंद हो जाता है और चालू होता है। और ये मेनू बटन है और यहाँ पे नेविगेशन बटन दिया गया है और बीच में ओके बटन दिया गया है। और ये बैक बटन है, ये होम बटन है, ये वॉल्यूम रॉकर्स है, प्लस माइनस, ये सर्च बटन है, ये पॉज एंड प्ले है, ये रिव्यू है एंड ये फॉरवर्ड बटन है। तो जैसे ही आप इसमें बैटरी इंसर्ट करेंगे तो ये लाइट जो है कुछ टाइम ब्लिंक होता है, उसके बाद ये बंद हो जाता है। तो आप जब भी इसको पेयरिंग मोड में लाना है तो आपको ओके एंड यहाँ पे रिटर्न बटन, ये दोनों को कंटिन्यूस प्रेस करके रखना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं लाइट जो है कंटिन्यूस ब्लिंक हो रहा है, मीन्स ये पेयरिंग मोड में है। तो अभी हम यहाँ पे पेयर न्यू डिवाइस में जाते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जी ट्वेंटी बी टी एस जो है यहाँ पे शो कर रहा है। तो यहाँ पे सिंगल क्लिक में ये कनेक्ट हो जाता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं माउस का कर्सर आ गया है। जैसे हम कुछ भी यहाँ पे अगर क्लिक करते हैं तो भी ओपन हो जाएगा, और अगर हमको सेकंड पेज में जाना है तो हम इसको प्रेस करके सेकंड पेज में भी जा सकते हैं। तो अगर आपको सेकंड पेज में जाना है तो नेविगेशन बटन भी आप यूज कर सकते हैं। जैसे आप देख सकते हैं यहाँ से आप नेविगेट भी कर सकते हैं ऊपर नीचे। अगर आपको कोई भी एप्लीकेशन ओपन करना है तो कर्सर से जाके डायरेक्ट आप वो एप्लीकेशन को ओपन कर सकते हैं। अगर बैक करना है तो बैक बटन से भी ये डायरेक्ट बैक हो जाता है। अगर आपको ऑफ करना है तो यहाँ से पावर बटन से भी आप फोन या टैबलेट को ऑफ भी कर सकते हैं। जैसे आप देख सकते हैं ये ऑफ हो गया, जैसे ही आप ये करेंगे तो ये ऑन भी हो जाता है। तो अभी आप यहाँ पे देख सकते हैं जैसे ही हम पावर ऑफ करके ऑन किए तो यहाँ पे ये इनएक्टिव मोड में है, मीन्स यहाँ पे ये एक्टिव नहीं है, और आप कोई भी एक की प्रेस करने के बाद ये एक्टिव हो जाता है। और यहाँ पे मेन्यू बटन भी काम कर रहा है, म्यूट बटन भी काम कर रहा है, और यहाँ पे होम पेज भी काम कर रहा है। तो वॉल्यूम बढ़ा भी सकते हैं, वॉल्यूम कम भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे सर्च बटन अगर आप प्रेस करते हैं तो आपका गूगल सर्च यहाँ पे शो कर देता है। तो ये गाना प्ले होने के बाद आप यहाँ पे इसको प्ले एंड पॉज भी कर सकते हैं। जैसे ये पॉज हो गया, उसके बाद ये प्ले हो गया, उसके बाद नेक्स्ट गाना भी आप यहाँ पे प्ले कर सकते हैं एंड प्रीवियस गाना भी प्ले कर सकते हैं। अगर आप आपका फ़ोन में कोई भी प्लेयर में मल्टीमीडिया चला रहे हैं तो उसमें भी आप प्ले एंड पॉज कर सकते हैं, रिव्यू फॉरवर्ड वगैरह भी आपका ये रिमोट से कर सकते हैं। तो अभी हम ये ब्लूटूथ airmouse को android TV में कनेक्ट करेंगे। जैसे कि पहले टीवी का हम ब्लूटूथ सेटिंग में जाते हैं तो यहाँ पे हम इसको पेयरिंग मोड में लाएंगे, जैसे कि ओके एंड रिटर्न की को प्रेस करेंगे। तो अभी आप देख सकते हैं टीवी में ये डिटेक्ट कर लिया, तो टीवी में ये पेयर हो गया। इसका माउस का कर्सर जो है टीवी में आ गया है। तो अगर हमको नेविगेट करना है अप डाउन तो भी ये आराम से हो जाता है। अगर हमको साइड में भी नेविगेट करना है तो भी आराम से ये हो जाता है। अगर हमको यहाँ पे कोई भी एप्लीकेशन में ओपन करना है तो यहाँ पे हम इसको क्लिक करते हैं तो यहाँ पे ओपन भी हो जाता है। तो मैं लास्ट में वीडियो में आपको दिखाऊंगा उसका पावर की को कैसे आप IR Learning करेंगे। तो यहाँ पे बाकी सब बटन जो है वो चेक कर लेते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पे म्यूट बटन प्रेस कर रहा हूँ तो आप देख सकते हैं टीवी में ये म्यूट हो रहा है और यहाँ पे कर्सर को अगर आप ऑफ कर देते हैं तो ऑफ हो जाता है, ऑन करते हैं तो ऑन हो जाता है। तो यहाँ पे मेन्यू बटन डिपेंड करता है आपका एप्लीकेशन के ऊपर, उसके ऊपर ये ओपन होता है। और ये नेविगेट बटन आराम से काम कर रहा है, जैसे मैं अभी आपको दिखाया। तो यहाँ पे हम ओके बटन प्रेस करते हैं तो ओके बटन भी यहाँ पे आराम से काम कर रहा है। और यहाँ पे ये बैक बटन को अगर आप प्रेस करते हैं तो बैक भी आराम से हो रहा है। और ये उसका होम बटन है जिसको आप प्रेस करते हैं तो होम स्क्रीन में टीवी आ जाता है। तो नेक्स्ट ऊपर वॉल्यूम रॉकर्स है, तो यहाँ से वॉल्यूम कम कर सकते हैं, ज़्यादा कर सकते हैं। ये सर्च है तो आप गूगल सर्च वगैरह भी कर सकते हैं। जैसे कि ये वॉइस एनेबल रिमोट नहीं है, फिर भी अगर आपको टेक्स्ट टाइप करके सर्च करना है तो भी आप आराम से android TV में कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे हम एक मीडिया प्ले कर रहे हैं तो यहाँ पे हम प्ले एंड पॉज भी कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे सिंगल क्लिक करते हैं तो वीडियो जो है पॉज हो जाता है, यहाँ पे प्ले होता है। तो यहाँ पे क्लिक करने से नेक्स्ट वीडियो चलता है और यहाँ पे प्रेस करने से प्रीवियस वीडियो चलता है। तो ये bluetooth air mouse आपके android TV में सभी बटन के साथ आराम से काम करता है। तो अभी हमारा ये android TV Box में हम इसको कनेक्ट करेंगे। जैसे मैं android TV Box का सेटिंग में जाता हूँ और यहाँ पे ब्लूटूथ और यहाँ पे पेयर न्यू डिवाइस, तो यहाँ पे हम इसको पेयरिंग मोड में लाते हैं। जैसे ओके एंड रिटर्न की, ये दोनों को प्रेस करके रखते हैं तो ये लाइट अभी ब्लिंक हो रहा है। तो आप देख सकते हैं android TV Box में डिटेक्ट कर लिया है। तो यहाँ पे हम इसको कनेक्ट कर देते हैं, तो ये कनेक्ट हो गया। तो यहाँ से अभी हम इसको ऑपरेट कर सकते हैं। जैसे आप देख सकते हैं बैक बटन आराम से काम कर रहा है। तो यहाँ पे हम माउस को एनेबल कर सकते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे माउस का कर्सर जो है वो यहाँ पे चालू हो गया है और यहाँ से इसको डिसेबल भी कर सकते हैं। अगर आप यहाँ से नेविगेट कर रहे हैं तो नेविगेट बटन भी आराम से काम कर रहा है। अगर हम ऊपर नीचे भी करते हैं नेविगेशन तो भी ये आराम से काम कर रहा है। तो यहाँ पे हम एक वीडियो प्ले कर रहे हैं, तो मैं यहाँ पे पॉज बटन प्रेस कर रहा हूँ तो ये पॉज हो जाता है एंड प्ले बटन प्रेस कर रहा हूँ तो ये प्ले हो जाता है। मीन्स ये बटन से आप पॉज एंड प्ले भी android TV Box में कर सकते हैं। और यहाँ पे क्लिक करते हैं तो नेक्स्ट वीडियो जो है वो प्ले होता है और यहाँ पे प्रीवियस वीडियो जो है वो भी प्ले हो जाता है। और यहाँ पे क्लिक करते हैं तो होम बटन में तो ये होम पेज में आ जाता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं वॉल्यूम जो है वो कम ज़्यादा भी हो रहा है। तो ये जगह में उसका वॉल्यूम का सिंबल है जो कि थोड़ा हाइट है, बट यहाँ पे वॉल्यूम कम ज़्यादा भी हो रहा है, जैसे आप देख सकते हैं। और यहाँ पे म्यूट बटन है, म्यूट प्रेस करने से यहाँ पे ये म्यूट हो जाता है, फिर से प्रेस करने से ये ऑन म्यूट भी हो जाता है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं गूगल सर्च जो है वो यहाँ पे आ जाता है।
तो यहाँ पे androidtvbox में भी ये bluetooth air mouse आराम से काम कर जाता है। तो अभी हम इसका IR Learning के बारे में बात करते हैं। जैसे कि ये bluetooth air mouse है तो मैक्सिमम डिवाइस में इसका पावर बटन जो है वो ऑटोमेटिक काम करता है। जैसे कि हम इसको ब्लूटूथ में कनेक्ट कर देते हैं तो सभी की काम करता है, उसके साथ पावर बटन भी काम करता है। जैसे कि मैं अभी आपको दिखाता हूँ, ये androidtvbox का रिमोट को इधर रख देते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पे इसका पावर बटन को ऑफ करता हूँ तो आप स्क्रीन में देख सकते हैं androidtvbox का पावर जो है ऑफ हो गया। तो यहाँ से मैं फिर से इसको क्लिक करता हूँ तो ये ऑन हो गया। तो सेम अभी हम android TV को ऑन कर देते हैं। जैसे मैं ये टीवी का रिमोट से होम बटन प्रेस कर दिया तो टीवी का रिमोट को भी मैं यहाँ पे रख देता हूँ। फिर भी यहाँ पे अगर मैं ये पावर बटन को ऑफ करता हूँ तो आप यहाँ पे देख सकते हैं टीवी जो है ये ऑफ नहीं हो रहा है, जबकि androidtvbox जो था वो ऑफ हो गया था, तो टीवी यहाँ पे ऑफ नहीं हो रहा है। तो अभी हम ये पावर की को IR Learning करेंगे इसके साथ, मीन्स यहाँ पे ये बटन को प्रेस करने से भी टीवी का जो पावर है वो ऑफ हो जाएगा। तो ये टीवी का IR remote है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, क्योंकि bluetooth remote जो रहता है टीवी का उससे IR Learning नहीं हो सकता क्योंकि ये bluetooth remote है। तो यहाँ पे मैं इसीलिए IR remote जो है वो लाया हूँ। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं टीवी ऑफ हो गया और फिर से यहाँ से प्रेस करने से टीवी जो है ऑन हो गया। तो अभी हम इसका पावर की को IR Learning करेंगे हमारा ये bluetooth air mouse में। तो ये प्रोसेस के लिए airmouse का जो पावर बटन है इसको आपको कंटिन्यूस प्रेस करके रखना पड़ेगा। जैसे कि ये रेड लाइट जो है वो ब्लिंक हो रहा है, ये सॉलिड हो जाएगा। तो अभी आप देख सकते हैं ये सॉलिड हो गया। उसके बाद आपको सिंगल प्रेस करना है। तो अभी ये IR Learning मोड में आ गया। तो टाइम में आपको टीवी का रिमोट को जो है उसको प्रेस करके रखना है। तो ये सॉलिड हो गया, मीन्स ये प्रोग्रामिंग जो है वो सक्सेसफुल हो गया। तो अभी मैं यहाँ पे इसको प्रेस करता हूँ। तो अभी हमारा IR Learning जो है सक्सेसफुल हो गया। तो यहाँ पे अभी हम टेस्ट करते हैं, जैसे कि आपको टीवी के सामने इसको रखना है। उसके बाद अगर आप यहाँ पे पावर बटन को प्रेस करते हैं तो आप देख सकते हैं टीवी ऑफ हो गया। फिर से मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ तो टीवी ऑन हो गया। मीन्स यहाँ पे जो पावर बटन है ये IR Learning सक्सेसफुल हो गया। तो जैसे मैं अभी आपको दिखाया एंड्रॉइड मोबाइल फोन में ये पावर की डिफॉल्ट काम कर रहा है, androidtvbox में भी डिफॉल्ट काम कर रहा है, बट कोई कोई android TV में ये जो पावर बटन है ये डिफॉल्ट काम नहीं कर रहा है। तो वो जगह में आपको IR Learning करना पड़ेगा, उसके बाद इसका पावर की जो है वो आराम से काम करता है।
तो आशा करता हूँ ये bluetooth air mouse remote का अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा। अभी आप हमको इंस्टाग्राम एंड ट्विटर में फॉलो कर सकते हैं और हमारा फेसबुक का पेज जो है उसको लाइक भी कर सकते हैं। अगर अभी तक आपने हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी कर लीजिए, क्योंकि इस टाइप का वीडियो मैं रोज लेके आता हूँ। तब तक हमारा चैनल देखते रहिए sahootechnoguide। आपका दिन शुभ हो।